Hello friends, welcome to Swa Education. Friends, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। आज का जो आपका टॉपिक होने वाला है वो है मिनरल्स। तो मिनरल्स क्या होते हैं? आप सभी को पता है कि हमारे दो टाइप के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, एक होता है Macronutrient और दूसरा होता है Micronutrient. तो जो Macronutrient होता है उसमें मेजर न्यूट्रिएंट्स आ जाते हैं आपके, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स। और अगर हम बात करें Micronutrients की तो यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं दो टाइप के Micronutrients, पहला होता है विटामिन्स और दूसरा होता है मिनरल्स। तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग मिनरल्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, मिनरल्स का क्लासिफिकेशन देखने वाले हैं। इसके साथ साथ हम एक इंपॉर्टेंट मिनरल जो कि है calcium, इसके बारे में आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में पढ़ने वाले हैं। लास्टली हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे जो कि आपके fssai एग्जाम्स में पूछे गए हैं। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक की। देखो, सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि मिनरल्स क्या होते हैं। तो मिनरल्स क्या होते हैं? ये एक टाइप के इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो कि फूड में पाया जाता है, और अगर आप उस फूड में कितना अमाउंट ऑफ मिनरल प्रेजेंट है उसको जानना चाहते हो तो फूड को बर्न कराना होता है। यहां पर मफल फर्नेस में अगर आप फूड को बर्न कराते हो तो आपको कुछ ऐश की क्वांटिटी मिलती है। वो जो ऐश कंपोजिशन आपको देखने को मिल रहा है वही टोटल मिनरल कंटेंट होता है जो आपके फूड में प्रेजेंट होता है। आगे अगर हम बात करें कि हमारे फूड में एज वेल एज हमारी टिश्यूज में किस किस फॉर्म में यहाँ पर मिनरल देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आपको तीन फॉर्म्स देखने को मिल रहे होंगे जिस जिस फॉर्म में आपकी बॉडी में और फूड में यहाँ पर मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। पहले फॉर्म की अगर हम बात करें तो ये होता है इनऑर्गेनिक सॉल्ट का फॉर्म। इनऑर्गेनिक सॉल्ट के फॉर्म की अगर हम एग्जांपल की बात करें तो सोडियम क्लोराइड, जिसको आप कॉमन सॉल्ट भी बोलते हो, इसके साथ साथ calcium फॉस्फेट का फॉर्म जो होता है ये इनऑर्गेनिक सॉल्ट का फॉर्म है जो कि आपके फूड में प्रेजेंट होता है। आगे अगर हम बात करें सेकेंड फॉर्म की तो ये है आपका कॉम्बिनेशन विद ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, मतलब जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स प्रेजेंट होते हैं उनके साथ साथ ये कंबाइंड फॉर्म में भी प्रेजेंट होता है। अगर हम इसके एग्जांपल की बात करें तो फॉस्फोप्रोटीन्स, फॉस्फोलिपिड्स और हीमोग्लोबिन के साथ ये कंबाइंड फॉर्म में देखने को मिलेगा। ठीक है, थर्ड फॉर्म की अगर हम बात करें तो ये होता है आयनिक फॉर्म। आयनिक फॉर्म के एग्जांपल की बात करें तो यहां पर आप वेरियस काइंड ऑफ मिनरल्स देख रहे होगे जो कि आयनिक फॉर्म में प्रेजेंट है। सोडियम है, पोटेशियम है, calcium है, क्लोराइड है और फॉस्फेट है। ठीक है, ये हो गए आपके टोटल तीन टाइप्स, तीन फॉर्म्स जिस फॉर्म में मिनरल आपकी बॉडी में है और फूड में प्रेजेंट होता है। ठीक है, आगे अगर हम बात करें इसके फंक्शन की तो इसका सबसे मेजर फंक्शन आपको जो देखने को मिलता है वो होता है हमारी बॉडी में ये कितना परसेंट कॉन्स्टिट्यूट करता है। तो अगर आप देखोगे कि फोर टू सिक्स परसेंट जो हमारी बॉडी का वेट होता है वो सिर्फ और सिर्फ मिनरल से बना हुआ होता है। ठीक है, और स्पेशली अगर हम बात करें कि हमारी बॉडी में स्पेशली किस जगह पर मिनरल सबसे ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं तो अस्सी परसेंट ये जो आपके टोटल मिनरल्स हैं और उसका अस्सी परसेंट हमारे सिर्फ स्केलेटन में प्रेजेंट होता है। ठीक है, और बाकी का जो बीस परसेंट बच रहा है वो रेस्ट ऑफ द जितने भी ऑर्गन्स है वहां पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
देखो आगे हम बात करेंगे यहां पर इसके क्लासिफिकेशन की। तो क्लासीफाई हम इसको किस बेसिस पे कर रहे हैं पहले इसको देखते हैं। तो यहां पर हम इसको क्लासीफाई कर रहे हैं कि हमारी बॉडी में इसका कितना अमाउंट प्रेजेंट होता है उस बेसिस पर, ठीक है। तो जो मिनरल्स हमारी बॉडी में ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं उनको हम यहां पर मैक्रो मिनरल्स बोलेंगे और जो कम अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं उनको माइक्रो मिनरल्स बोलेंगे। इसी के साथ साथ जो भी मिनरल्स हमारी बॉडी में ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है उनकी ज्यादा यहां पर जरूरत भी होती है बॉडी को, ठीक है। तो बॉडी की नीड सबसे ज्यादा होगी Macronutrient के केस में और सबसे कम यहां पर हमको जो चाहिए होते हैं वो होते हैं Micronutrient. मैक्रो मिनरल्स की अगर हम बात करें तो मैक्रो मिनरल यहां पर हमारी जो एडल्ट बॉडी होती है उसमें more than 100 mg per day से ज्यादा इसकी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। इस वजह से ये मैक्रो मिनरल की कैटेगरी में रखा गया है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो सेवन टाइप के मैक्रो मिनरल्स आपको देखने को मिलते हैं। पहला यहां पर दिख रहा होगा आपको सोडियम। सोडियम का जो मेन यहां पर आपको फूड होता है, जिस फूड में पाया जाता है वो होता है सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट। इसी के साथ साथ क्लोराइड यहां पर सेकंड आपको दिख रहा है मिनरल, ये भी एक टाइप का मैक्रो मिनरल है और ये भी सॉल्ट में पाया जाता है। तो सोडियम और क्लोराइड दोनों यहां पर कॉमन सॉल्ट में आपको देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ पोटेशियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, सल्फर और calcium, ये टोटल आपके मैक्रो मिनरल्स होते हैं जो कि आपको different kind of food product में मिलते हैं, ठीक है। तो आपको यहां पर ध्यान देना होगा कि सिर्फ इतने seven kind of macro minerals होते हैं जो कि फूड में प्रेजेंट होते हैं और आपकी बॉडी में इसको ज्यादा जरूरत होती है, more than 100 mg per day से ज्यादा यहां पर आपको इसको कंज्यूम करना पड़ता है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें सेकेंड टाइप की तो ये होता है आपका माइक्रो मिनरल। माइक्रो मिनरल को हम लोग ट्रेस मिनरल्स भी बोलते हैं और इसकी रिक्वायरमेंट बॉडी को बहुत ही कम होती है। इसकी रिक्वायरमेंट कितनी होती है? Less than 20 mg per day, मतलब 20 मिलीग्राम पर डे से कम इसकी रिक्वायरमेंट आपकी बॉडी को होती है। आगे हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे iron, fluorine, zinc, copper, iodine, chromium और कोबाल्ट, ठीक है। अब देखो यहां पर एक नोट लिखा हुआ है, इसमें क्या लिखा हुआ है कि minerals are better absorb when consumed it in its natural food. अगर आप मिनरल्स को नेचुरली कंज्यूम करोगे, जिस जिस भी फूड में वो नेचुरली पाया जा रहा है उसको आप कंज्यूम करते हो तो उसमें ज्यादा अच्छे से आपकी बॉडी में वो जाने के बाद एब्जॉर्ब होगा एज कंपेयर टू अगर आप उसके कुछ भी यहां पर सप्लीमेंट्स लेते हो या कैप्सूल्स के फॉर्म में आप उसको बाहर से लेते हो तो उसमें आपको ये कम एब्जॉर्ब एब्जॉर्प्शन इसका देखने को मिलता है उस फॉर्म में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो आगे यहां पर बात हो रही है calcium की। calcium क्या होता है? ये सबसे मेजर मैक्रो मिनरल होता है जो कि हमारी बॉडी में इसकी नीड होती है और जो कि हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है डिफरेंट फॉर्म्स में, ठीक है। अगर हम बात करें it is most abundant mineral in the body, हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा अबंडेंट मिनरल होता है ये। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो हमारी जो बॉडी होती है एडल्ट मेल की अगर हम बात करें, अगर हम सपोज करें कि 70 केजी का एक एडल्ट मेल है तो उसमें कितना ग्राम calcium देखने को मिलेगा, तो उसमें 1200 ग्राम calcium प्रेजेंट होगा उसकी बॉडी में, ठीक है।
अब अगर आप देखोगे कि टोटल मिनरल की अगर आप बात करोगे कि टोटल मिनरल जो आपकी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं उसमें से 39% सिर्फ और सिर्फ calcium प्रेजेंट होता है आपकी बॉडी में, ठीक है। आगे अगर हम बात करें कि अबाउट 99% जो, जो भी आपका calcium प्रेजेंट है उसका 99% तो आपका स्केलेटन में प्रेजेंट होगा। स्केलेटन में कौन-कौन से जगह पे प्रेजेंट होगा, तो ये बोन्स में प्रेजेंट होगा, ये टीथ में प्रेजेंट होगा, ठीक है। बाकी का जो यहाँ पर 1% बच रहा है वो आपके बॉडी फ्लूइड्स में प्रेजेंट होता है, एज वेल एज अलग-अलग टिश्यूज में यहाँ पर देखने को मिलता है। अब देखो यहाँ पर जो हमने बात की calcium की कि ये किस फॉर्म में हमारे स्केलेटन में प्रेजेंट होगा, तो स्केलेटन में ये हमारे प्रेजेंट होता है calcium फॉस्फेट के फॉर्म में, ठीक है। अब रेस्ट ऑफ द जो 1% था वो हमारे टिश्यूज में प्रेजेंट है, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करें तो ये आयनिक फॉर्म में देखने को मिलता है, ठीक है। अब ये कहां पर इसकी जरूरत पड़ती है, जो रेस्ट ऑफ द 1% है, इसकी जरूरत पड़ती है अलग-अलग एंजाइम की एक्टिविटीज में, इसके साथ ब्लड, ब्लड क्लॉटिंग में और मसल कॉन्ट्रैक्शन में। देखो ये जो इसके रोल्स है ना, ये आपसे एग्जाम में जनरली पूछ लिए जाते हैं कि इसका क्या-क्या रोल होता है, कहां-कहां पर calcium आपको जरूरत पड़ता है आपकी बॉडी की फंक्शनिंग में, ठीक है। तो आप, आप एंजाइमेटिक एक्टिविटीज देख रहे होगे, बहुत सारा मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है आपकी बॉडी के अंदर, तो वहां पर इसकी जरूरत पड़ती है। इसके साथ साथ ब्लड की क्लॉटिंग में ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और मसल कॉन्ट्रैक्शन में भी इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें तो यूजुअली 20 टू 30% जो आप calcium खाते हो वो आपकी बॉडी में जाने के बाद एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। और calcium का एब्जॉर्प्शन किस चीज पे डिपेंड करेगा, ये डिपेंड करता है calcium फास्फोरस लेवल जो कि आपकी बॉडी में प्रेजेंट है। यही इन्फ्लुएंस करता है कि कितना प-, अमाउंट ऑफ calcium आपको डाइट से यहां पर एब्जॉर्ब होते हुए मिलेगा। आगे अगर हम बात करें कि कौन-कौन से ऐसे फॉर्म्स होते हैं, कौन-कौन से ऐसी चीजें होती हैं जो कि calcium के एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करती हैं, तो अगर vitamin D, low pH, lactose, low fat और हाई प्रोटीन कंटेंट कहीं पर भी प्रेजेंट है तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि calcium का एब्जॉर्प्शन आपकी बॉडी ज्यादा अच्छे से करेगी, ठीक है। तो अगर किसी भी फूड में विटामिन डी या वो फूड लो पीएच का है या वो लैक्टोज कंटेंट कैरी कर रहा है, हाई प्रोटीन का फूड है, तो उसके साथ अगर आप calcium को कंज्यूम कर रहे हो तो ज्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब होगा। क्लियर है? देखो आगे यहां पर बात करते हैं कुछ सोर्सेज की जो कि calcium के सोर्सेज होते हैं। तो यहां पर जो मिल्क होता है वो रेडली एसिमिलेट होता है। अगर आप उसको मिल्क को कंज्यूम करते हो तो उसमें जो आपका calcium प्रेजेंट होता है वो रेडली एसिमिलेट होता है, क्योंकि यहां पर लैक्टोज देखने को मिलता है और विटामिन डी देखने को मिलता है। देखो जो लैक्टोज और विटामिन डी है ना, इनकी वजह से calcium ज्यादा अच्छे से आपकी बॉडी में जाकर के एब्जॉर्ब होता है। क्लियर है? आगे अगर हम बात करें कि अदर फूड जो कि calcium में रिच होते हैं तो इसमें आपका मोलेसेस दिखता है, नट्स, सेसमे सीड्स। देखो जो सेसमे सीड्स होती है वो richest source है calcium का, तो ये आपको ध्यान देना है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करें कहां पर प्रेजेंट होता है तो मिनरल्स जैसे कि रागी है तो वहां पर भी calcium आपको प्रेजेंट मिलेगा।
आगे अगर हम बात करें तो ऑक्जेलिक एसिड अगर कहीं पर प्रेजेंट है, देखो कुछ ऐसे फैक्टर्स भी होते हैं जो अगर प्रेजेंट हैं तो calcium के एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। उन फैक्टर्स की अगर हम बात करें तो ऑक्जेलिक एसिड अगर कहीं पर भी प्रेजेंट है, जैसे कि कुछ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में नेचुरली पाया जाता है, इसके साथ साथ फाइटिक एसिड जो कि पाया जाता है सीरियल्स में, इसके साथ साथ अगर एल्कलाइन मीडियम है तो ये तीनों चीजें क्या करती हैं, calcium के एब्जॉर्प्शन को डिक्रीज करती हैं, मतलब calcium को प्रॉपरली फूड से एब्जॉर्ब नहीं होने देंगी आपकी बॉडी में। क्लियर है। अब देखो यहां पर इसके डेफिशिएंसी से होने वाले कुछ डिसऑर्डर्स की बात करते हैं। यहां पर आपको डिसऑर्डर्स जो देखने को मिलते हैं वो होता है ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस क्या होता है, देखो यहां पर आपको दो फिगर दिख रहे होंगे। ये है आपका पहला फिगर जिसमें कि नॉर्मल बोन आपको दिख रही है, ठीक है, एक शाफ्ट दिख रहा है। दूसरा जो फिगर है यहां पर आपको ऐसी बोन दिख रही है जो कि ऑस्टियोपोरोसिस से सफर कर रही है। तो यहां पर आप देखोगे कि पहली बोन जो है उसकी डेंसिटी बहुत हायर है, ज्यादा डेंसिटी है, बट जो दूसरी बोन है ना इसमें छोटे छोटे पोर्स आपको देखने को मिल रहे होंगे। ये जो पोर्स हैं उनकी वजह से यहां पर डेंसिटी कम हो जाती है, ठीक है। तो बोन की डेंसिटी अगर कम हुई तो फ्रैक्चर के चांसेस भी यहां पर बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से यहां पर ऐसे पेशेंट्स में जनरली देखने को मिलता है कि फ्रैक्चर्स होने की संभावनाएं ज्यादा होती हैं, ठीक है। तो ऑस्टियोपोरोसिस की अगर हम बात करें तो sometime there is a gradual demineralisation of bony tissues, मतलब जो बोन होता है उसका डीमिनरलाइजेशन देखने को मिलता है, उसमें जो calcium कंटेंट प्रेजेंट है वो क्या होंगे कि डीमिनरलाइज होने लगेंगे, calcium कंटेंट वहां से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा बोन से, और ऐसी डिजीज को यहां पर ऑस्टियोपोरोसिस बोला जाता है। यहां पर जो बोन होती है वो थिन हो जाती है, पोरस हो जाती है और फ्रेजाइल हो जाती है। इसके साथ साथ यहां पर अगर बात करें तो ऐसी बोन्स में calcium का एब्जॉर्प्शन डिक्रीज्ड हो जाता है, इस वजह से ये डिजीज कॉज हो जाती है, ठीक है। अब ये जो डिजीज है ये कौन-कौन से फैक्टर पर डिपेंड करती है, किस-किस वजह से देखने को मिलती है, तो सबसे पहला यहां पर फैक्टर दिख रहा होगा एज, ठीक है। तो ऐसी डिजीज का यहां पर एज से लेना देना क्यों है, क्योंकि जो वुमेन्स होती हैं उनमें कुछ एक फेज होता है जिसके बाद वहां पर जो मेंस्ट्रुअल फेज होता है वो सीज कर जाता है, जिसको हम बोलते हैं पोस्ट मीनोपॉज फेज। तो जो पोस्ट मीनोपॉज फेज होता है वो एज के साथ यहां पर होता है, तो इस, इसकी वजह से यहां पर एज एक फैक्टर आपके सामने आता है। सेकेंड अगर हम बात करें जेंडर की, तो वुमेन्स जो होती हैं वो ज्यादा प्रोन होती हैं ऑस्टियोपोरोसिस से एज कंपेयर टू मेन, ठीक है। थर्ड अगर हम बात करें तो यहां पर कुछ हार्मोनल चेंजेस भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि एस्ट्रोजन की डेफिशिएंसी है, तो ऐसे पेशेंट्स में यहां पर ऐसे पेशेंट्स में ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। क्लियर है। अब देखिए आगे हम यहां पर कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा, which of the following is richest source of calcium. देखो ये क्वेश्चन आपका fssai टेक्निकल ऑफिसर 2021 में पूछा हुआ है। तो इन, इन ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि richest source है calcium का? ऑप्शन ए है रागी, ऑप्शन बी है आलमंड्स, ऑप्शन सी है मिलेट मिल्क और ऑप्शन डी है सिसमे सीड्स। तो देखो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका option D, that is sesame seeds, it is the richest source of calcium. आगे अगर हम बात करें सेकंड क्वेश्चन की, तो यहां पर पूछा जा रहा है micronutrients are better absorbed and more bioavailable from.
ये जो आपके ऑप्शंस हैं इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन करेक्ट है जिस फॉर्म में Micronutrients ज्यादा अवेलेबल होते हैं और ज्यादा इजीली एब्जॉर्ब होते हैं? ये आपका पूछा गया था fssai CFSO 2021 में। तो यहाँ पर ऑप्शंस आपको जो देखने को मिलते हैं वो है vitamin and mineral supplement, second option है natural food recommended in my food plate for the day, third option है यहाँ पर फोर्टिफाइड फूड प्रोडक्ट और फोर्थ ऑप्शन है vitamin and vitamin and mineral tablets. तो देखो हमने अभी यहाँ पर पढ़ा था कि जो नेचुरल फॉर्म होता है, अगर नेचुरल फूड सोर्स है तो उससे जो मिनरल्स होते हैं वो ज्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब होते हैं, इसलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, option B, that is natural food recommended in my food plate for the day. और देखो जो ये my food plate for the day है वो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन ने रिकमेंड की थी, जिसमें डिफरेंट काइंड ऑफ फूड आपको देखने को मिलेंगे और उन फूड्स में यहाँ पर नेचुरली मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज आपका वीडियो जिसमें हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया मिनरल्स के बारे में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.